एक बड़ी खबर आ रही है Navi Mumbai के घनसोली इलाके से, जहां एक मकान के अंदर अचानक से सिलेंडर ब्लास्ट होने के कारण बड़ा हादसा हुआ है। गनीमत इस बात की रही कि हादसे में किसी तरह की जनहानि नहीं हुई है, लेकिन हादसे के बाद इलाके में कुछ देर के लिए अफरा तफरी मच गई। मिली जानकारी के मुताबिक घनसोली के शंकर बुआवाड़ी इलाके में स्थित विट्ठल मंदिर के पास एक मकान के भीतर निचली मंजिल पर सिलेंडर फटने की वजह से जोरदार धमाका हुआ, जिसके चलते आग लग गई। आग इतनी भयानक थी कि देखते ही देखते उसने मकान के दूसरे मंजिले को भी अपनी चपेट में ले लिया। इस दौरान दूसरे मंजिल पर मौजूद कुछ लोग फंस गए थे, लेकिन मौके पर पहुंचे दमकल कर्मियों ने सभी को सुरक्षित बचा लिया। कड़ी मशक्कत के बाद दमकल विभाग को आग पर काबू पाने में सफलता मिली है। दमकल विभाग की तत्परता के चलते इस हादसे में किसी तरह की जीवित जनहानि नहीं हुई है।